तो मैं एकल कोटिलिया से और आज दिहास के महात्रपूर्ण प्रश्ट पर इमाध्रिस से हम चर्चा करेंगे हमेशा की तरह आज फिर एक नई चीज हम लोग हमेशा के लिए याद करेंगे अब तक हम लोगों ने जितना पढ़ा है आप अपने आतलन कीजिएगा मेरे वीडि परिशा के लिए इसमें कोई सथियोग नहीं है हमसी चीच new यह आधी आदिए महामुद घरी आज सम ने से दो चाहिए करते हैं जो बहुत ही महात्रपूर्ण है तोड़ी सी और हिसे हम अच्छे उंक नहीं लापाते हैं आयेindi को हमेशा के लिए खतम करते हैं महामुद गजनी पर ट्रिक है ध्यान से सुनिएगा आज के बाद महामुद गजनी से जो पांच करत्व है आप हमेशा के लिए याद रख पाएंगे देखेगा एक ट्रिक है एक डाइडाउग को उसके अंदार में बोलेगे माय गजनी भारत पर एक बार नहीं सत्रा बार आकर मढ करूँगा एक हजार बचीस में शोमनात मंदिर लोटूँगा 1027 में भारत पर मेरा अंतिमाकरमन होगा और 1030 में मैं अपने प्राणों को त्याग दूँगा मैं गजनी इतने बोलना है एक बफरे से ध्यान देते हैं आई ये बहुत ध्यान से देते हैं मैं गजनी भारत पर एक बार नहीं 17 बार आकरमन करूगा 1025 में सोमनात मंदिल लोटूँगा 1027 में भारत पर मेरा अंतिमाकरमन होगा और 1030 में मैं अपने प्राणों को त्याग दूँगा मैं गजनी बस इतना असा ही बोलना है अब यहाँ पर देखते हैं एक का मतब होगा 1001 1001 में गजनी ने भारत पर अपना पहला आकरमन किया था गजनी ने भारत पर पहला आकरमन कब किया 1001 में किया था यहाँ से यह कोश्यर में किया बहुत महत्तपोड है गजनी ने भारत पर कितनी बार आकरमन किया 17 बार आकरमन किया था गजिनी ने शौमनात मंदिर का पूटा एक हजार पचीस में रूटा था बहुत ही महात्यकों प्रश्ण है अकसर पर इच्छा में आता है अमेरती इसको गलती कर देते हैं अब नहीं होगा ऐसे गलती 1027 में भालत पर गजिनी ने अपना अंतिमा करमण किया था और 2030 में महमुद गजिनी की मृत्ति होई थी तो इस डायलोग के माध्यम से आप यह जो पांच पॉइंट से गजिनी से संबंदित यह हमेशा के लिए आप याद कर सकते हैं आप अपने औसे आखलं की जिएगा इसको पढ़ने के बाद में और आज के बाद इसको पढ़ने के बाद फिर दोहराईए दनाई फिर भी आपको यह याद रोगा कि मेरी पूरी गारंटी है मेरा अंतिमा कर्मण होगा और 2030 में मैं अपने प्राण त्याग दोंगा मैं गजदी बस इतना सही गोलना है बस इतने धेर सारे तर्थ आपके दिमाद में हमेशा के लिए बने रहेंगे हमारी वीडियोस को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्य बाद थैंक्यू सो मज झाल सबस्थ हुत प्राण जड़ दो खुत बाद